अभी हमारे साथ मौजूद हैं भोजपुरी के सुपरस्टार गुंजन सिंह। सभी को पता है कि नवादा लोकसभा से निर्दलीय सांसद प्रत्याशी के रूप में उतर भी चुके हैं और जैसा कि सुनने भी, भी आ रहा है सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से इनका जो न्यूज़ है काफ़ी वायरल हो रहा है कि विवेक ठाकुर जो भाजपा से यहाँ जो उम्मीदवार बनाए गए हैं, इनका जो निर्दलीय प्रत्याशी का जो यहाँ नामांकन करवाए हैं, किसी भी त्रुटि के कारण जो है निरस्त करवाने का जो है चर्चा चल रहा था, क्या सच्चाई है सर?
एकदम सही बात है, हम लोग तो परेशान हो गए थे, धड़कन रुक गए रहे कि ऐसा न कि नॉमिनेशन में रद्द हो जाए।
जी।
इतने बड़े वकील आए थे पटना से, हाई कोर्ट से, और जो कि एकदम बार बार सवाल उठा रहे थे, तो हम लोग को पता चला कोई त्रुटि नहीं था उसमें, सिर्फ कॉलम में क्या नहीं था, कॉलम भी भरा हुआ था।
जी जी। आखिर त्रुटि कहाँ पर था सर?
अगर त्रुटि रहता तो सही में रद्द हो सकता था।
एफ आई आर आप पर कितने हैं सर?
एक भी एफ आई आर नहीं मेरे ऊपर।
अब तक एफ आई आर एक भी नहीं है, जबकि देखा जाए बिहार में तो दस नेता ऐसे होंगे जिन पर जो है सैकड़ों एफ आई आर जो है दर्ज होते हैं। किसी भी प्रकार का जो है घटना या आपराधिक घटना जो भी हो उन पर दर्ज होते हैं, लेकिन भोजपुरी के सुपरस्टार गुंजन सिंह अब तक जो है कहीं ना कहीं किसी भी आपराधिक मामले में इनका कोई शिकायत नहीं है।
नहीं, कुछ नहीं है।
फिर मामूली त्रुटि के कारण जो है कह सकते हैं क्लेम लगाया जा रहा था।
ये तो बहुत मतलब छोटा सोच है कि इतना छोटा सा काम के लिए इतने बड़े वकील को बुलाना, और वो भी नवादा के बेटा को परास्त करने के लिए, नवादा के बेटा को मतलब एकदम रास्ते से हटाने के लिए इतना तत्पर हो गए, तो जिसके साथ पूरे नवादा लोकसभा का आशीर्वाद है उसे कोई हटा नहीं सकता है।
जी। जी।
ये जो बाहरी उम्मीदवार यहाँ पे आए हैं, जो भी फैसला लिया गया है ये गलत फैसला है। हम लोग इतने वर्षों से मेहनत कर रहे हैं नवादा में, गली गली हम लोग घूमें और कोई बाहरी आकर के यहाँ से जीत करके चला जाए और पाँच साल इंटरटेनमेंट करे नवादा में और फिर कुछ नवादा के बारे में ना सोचे, तो इस बार ये होने वाला नहीं है। जनता ने मूड बना लिया है, इस बार घर का बेटा को लाना है।
जिस दिन नामांकन के लिए आप आए थे सर, उस दिन नवादा में देखा जाए तो गुंजन सिंह एकदम मय हो गया था, पूरा जो है काफ़ी जो है जन सैलाब देखने को मिल रहा था। आखिर उस वक्त गुंजन सिंह को कैसा लग रहा था?
बहुत अच्छा लग रहा था। लोग कह रहे थे कि ये कहते थे ना कि ये भीड़ है, ये पब्लिक है, गाना वाला भीड़ है, अब कौन वाला भीड़ है? अब तो जो जनता <clears throat> मेरे साथ है सब वोट वाला भीड़ है।
जी।
हाँ,
आखिर जी गुंजन सिंह को देखा जाए, हम लोग सोशल मीडिया पर जुड़े रहते हैं लगातार, जो है ग्राउंड रिपोर्टिंग भी करते हैं, तो हर समुदाय हर वर्ग के लोग जो है गुंजन सिंह को आखिर इतना क्यों चाहते हैं सर?
हर जाति के लोगों, यादव समाज हो, भूमिहार समाज हो, राजपूत समाज हो, पासवान समाज हो, राजवंशी समाज हो, आ, मांझी जी का समाज हो, चाहे कोई भी समाज है, हर एक समाज मेरे साथ है।
जी ये जी। जी। जी।
और युवा, हर समाज के युवा भी मेरे साथ हैं, बुजुर्ग भी साथ हैं, महिलाएं तो सोचिए ही नहीं, महिलाएं भी बहुत उत्सुक हो, उत्सुक हो करके मुझे आशीर्वाद दे रही हैं, क्योंकि घर का बेटा पहला बार तो हिम्मत किया है कि चुनाव लड़ने का।
जी। जी जी। जी जी। जी जी जी।
गुंजन सिंह निर्दलीय चुनाव लड़ना बहुत बड़ा चुनाव है, ये लोकसभा का महापर्व है। इस चुनाव का लड़ना हमारे लिए भी बहुत चुनौती भरा ये चुनाव है, लेकिन ये मेरा चुनाव नहीं है, पूरे नवादा लोकसभा के लोगों का चुनाव है।
जी।
अगर आप लोग इस बार जिता देंगे तो कोई भी नवादा का बेटा आगे आ सकता है, रास्ता बन जाएगा।
जी। एक
हाँ, नहीं तो कोई भी नवादा का बेटा कभी हिम्मत नहीं करेगा चुनाव लड़ने का। इसलिए मैं आप सबों से ये ज़रूर विनती करूंगा कि हम लोग हिम्मत किए हैं और आप सबके ही नारा था घर का बेटा घर का नेता, तो इस नारे के अनुसार आप सब हमको खूब आशीर्वाद दीजिए और एक एक आदमी अपना वोट दे करके कम से कम 20-25 वोट दिलवाए भी, तब जाकर जीत होगा।
जी।
एक बार जीत हो गया ना तो इतना हम आप सबसे वादा करते हैं कि विकास का धारा भी बहाएंगे और कभी बाहरी उम्मीदवार नवादा में नहीं आएगा।
जी, एक चीज़ और सर सुनने में आता है कि नेता का वादा और कमज़ोर का इरादा जो है टूटने के लिए बना है। आखिर हर एक समुदाय, हर एक वर्ग के लोग जो गुंजन सिंह पर भरोसा जता रहे हैं, तो क्या लगता है गुंजन सिंह किसी का भरोसा इन फ्यूचर तोड़ेंगे?
हम तो देखबे करते हैं कि एक दिल के साफ आदमी हैं, सबसे मिलते हैं, सबसे बतियाते हैं और जो वादा हम तो किए ही नहीं कुछ, हम तो करेंगे।
जी। जी।
वादा करना नहीं है, हमको काम करना है।
जी।
जो जो वादा हम कर रहे हैं हम करके इस धरातल पर दिखाएंगे और युवाओं को रोजगार भी देंगे। और जो यहाँ दिक्कत है, परेशानी है, मेडिकल कॉलेज नहीं है, पॉलिटेक्निक कॉलेज नहीं है, केंद्रीय विद्यालय नहीं है, सब लाकर हम दिखाएंगे यहाँ पे। यही मेरा काम रहेगा और जो भी जनता मेरा दुखित रहेगा उसको हम सुख में लाने का कोशिश करेंगे। और मेरा परिवार है नवादा लोकसभा का सभी जनता, अभी कुछ नहीं सोचना है, फोटो फोटो पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। फोटो उन्नीस तारीख के बाद भी खींचा जाएगा। सभी युवा भाई से भी कहते हैं फोटो उन्नीस के बाद खिंचवैया भाई हमारे, यहीं ना रहेंगे, कहाँ जाएंगे। अभी एक एक आदमी बीस पचास वोट बनाना है गुंजन सिंह के लिए और आप लोग बना भी रहे हैं, सबको दिल से धन्यवाद भी है।
जी, आपके जो शुभ शुभ चिंतक हैं सर, उन्हें लास्ट में क्या संदेश देना चाहेंगे?
बस सब लोग जी जान लगा दें। अभी अभी ये समय है दिखाने का। आप सब ऐसा कर दीजिए इस बार कि नवादा में कभी भी बाहरी उम्मीदवार ना आए।
जी।
आने से पहले एक सौ बार डरे सोचे कि ना नवादा नहीं जाएंगे भाई, हर जगह चल जाएंगे। नवादा ये पिकनिक स्थल नहीं है कि कोई आ जाए और यहाँ पाँच साल अथी करके चला जाएगा। इस बार नवादा की जनता माफ़ करने वाली नहीं है और सब लोग सोच चुकी है कि गुंजनवा जहाँ है वहाँ वोट देना है। हमारा साथ हर जाति के लोग हैं और हम हर जाति को उतना ही दिल से प्यार करते हैं, सबको करते, एक समान है मेरे लिए।
जी जी। जी जी। चलिए धन्यवाद सर। बाकी जो भी लोग वीडियो को देख रहे थे, आप लोग भी जो है नवादा में किसे देखना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, जय हिंद।